फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hello everyone, good morning. और आज बना रही हूँ सुबह नाश्ते में थोड़ा सा हटके पुलाव बन रहा है मेरा। ये इसको कहते हैं तवा पुलाव और मैं बना रही हूँ कढ़ाई में। तो आप लोग बड़ा सा तवा हो तो बना सकते हैं। और ये मैंने हरी मिर्ची, टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन सब बिल्कुल, और ये देखिए ये शिमला मिर्च सब बिल्कुल तैयार करके रख लिया है। और मैंने सबसे पहले अदरक लहसुन डाल दिया था और हरी मिर्ची डाल दी और इसके बाद डाल दिया था मैंने शिमला मिर्च और प्याज, ये सब साथ में ही डाल देना है। और ये थोड़ा सा पक जाते हैं तो फिर डाल देते हैं हम टमाटर। प्याज पक चुकी थी तब मैंने टमाटर डाले हैं। और ये देखिए अब हम टमाटर को भून लेंगे। और इसमें क्या करना है कि मैं भूल गई थी आपको बताना, तो इतना सा और काम कर लें कि जो ये देखिए ये मैंने फ्रोज़न मटर डाल दी है। तो आलू को उबाल के रख लें और फिर उनके छोटे छोटे से टुकड़े करके वो भी इसमें ऐड कर दें। मैं भूल गई थी, आलू उबले रखे रहे थे, मैं इसमें डालना भूल गई थी और जब मैं पूरी, पूरा तैयार हो गया था, खाने को बैठी थी, तब मुझे याद आया था, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और अब इसमें डाल देंगे नमक। नमक डाल चुकी हूँ, हल्दी डाल देंगे, हल्दी पाउडर और वो धनिया पाउडर डाल देंगे, नम, मिर्ची पाउडर डाल देंगे। और अगर आपके पास पाव भाजी मसाला है तो वो डाल दें कि, और ये मैंने थोड़ा सा कश्मीरी मिर्ची डाली है कलर के लिए, और पाव भाजी मसाला है तो वो डाल दें। और अगर आपके पास किचन किंग मसाला है, पाव भाजी मसाला नहीं है तो वो भी चलेगा, वो डाल दें, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। चावल मैंने उबाल के रख लिए हैं और बस अब इसको क्या करेंगे हम, हमें अच्छे से भूनना है ताकि ये पूरी तरीके से गल जाए। और ये देखिए मैंने पाव भाजी मसाला डाल दिया है और इसको हमें पूरे तरीके से गला लेना है टमाटर को। ये पूरे तरीके से मैश हो जाने चाहिए पाव भाजी के तरीके, जैसे पाव भाजी में हम लोग पूरी सब्जियाँ मैश कर लेते हैं वैसे ही हमें मैश करना है इसको। और थोड़ा सा ढक दें, अगर इन दोनों के टमाटर थोड़ा सा टाइम लेते हैं। और ये देखिए तो इसको थोड़ा सा ढक दें तो जल्दी हो जाएंगे। और इसके बाद देखिए आप, और इसमें मैंने क्या किया था कि एक मैंने एक पेस्ट जो ये जो पेस्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये लाल मिर्ची और अदरक का पेस्ट है। तो लाल मिर्ची को गर्म पानी में आधा घंटे के लिए फुला दिया था मैंने और इसके बाद इसको और लहसुन के साथ पीस लिया है। तो ये पेस्ट इसकी जान होती है और इसमें जो टेस्ट आएगा वो बहुत ही मस्त आता है और यही पेस्ट होता है जिसकी वजह से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और एक बार मेरे कहने से इस तरीके से ट्राई ज़रूर करिए। जो लोग भी देखते हैं, जितने लोग भी देखते हैं, एक बार ट्राई करिए। मैं गारंटी के साथ कह रही हूँ कि आप लोग भी फ़ैन हो जाएँगे इसके। ये देखिए, अब मैं इसमें पेस्ट डाल दूँगी चावल डालने के बाद। और चावल मैंने पहले उबाल के रखे थे और चावल क्या है, गीले नहीं होने चाहिए, बस खिले खिले चावल होने चाहिए। और चावल कोई भी हो जो डेली आप लोग इस्तेमाल करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि बासमती राइस ही हो। और ये देखिए, अब हम इसको इस मसाले में मिक्स कर देंगे। तो आप एक यकीन मानिए, एक बार आप तब तक यकीन नहीं मान सकते हैं जब तक कि आप खुद बना के टेस्ट नहीं करेंगे। और एक बार इस तरीके से बना के टेस्ट करिए। तो आज ये नाश्ता बनाया था मैंने और बहुत ही टेस्टी बना था। मतलब अब मैं बता नहीं सकती हूँ, आप लोग या तो ट्राई करिए या फिर आप लोग मेरे घर आके खाते तभी तो आपको पता चल जाता। और ये देखिए रेडी हो चुके हैं और हरी पत, हरी धनिया पत्ती डाल के डाल दिया है मैंने और अब मैं सर्व कर रही हूँ। तो ये देखिए धनिया पत्ती ऊपर से डाल दीजिए आप, थोड़ा सा नींबू का रस डाल दीजिए, थोड़ा सा प्याज काट के डाल दीजिए, तो देखने में भी बहुत ही सुंदर लग, लगने लगता है। और वैसे भी जो लोग प्याज खाते हैं या तो वो खा सकते हैं, मैं नहीं खाती हूँ तो मैंने नहीं डाला। और नाश्ता होने के बाद मैंने सोचा कि चलिए आज मैं यहाँ पर आई थी किसी काम से, तो मैंने देखा कि यहाँ बाहर क्या है, खिड़की के बाहर छोटे छोटे से गमले रखे हैं, तो इनकी पानी बरसा तो इनकी मिट्टी जो है पूरी खिड़कियों में, खिड़की थी बंद अंदर से, तो खिड़कियों में मिट्टी चिपक गई थी और यहाँ तक बाहर अंदर तक मिट्टी आ गई थी, तो मैं वही साफ़ कर रही हूँ। और पानी बरसता है तो ये गमले मुझे हटाने का याद नहीं रहती है, तो ये क्या है कि ये अंदर तक मिट्टी आ जाती है, फिर साफ़ करना पड़ता है। तो आज मैंने सारी खिड़कियाँ भी साफ़ कर दी हैं क्योंकि उसमें बहुत ही मिट्टी के छींटे पड़ गए थे।
और ये शाम का वीडियो है तो मैं लगा रही हूँ कलम, क्योंकि आ, ये सीज़न ऐसा है कि आप कोई भी कलम कहीं भी लगा देंगे तो ये लग जाएगी। और वो गए थे कहीं तो वहाँ से लेके आए थे, कुछ चांदनी की है, कनेर की है, और ये बारह महीने फूलने वाले जो कलम पेड़ हैं ये ज़्यादा अच्छे रहते हैं। और मेरे यहाँ पे फूल कम होते हैं, इसलिए मैंने कहा था कि ऐसे लाइए जिस जो हमेशा फूल देते रहें। तो ये वाली चांदनी है जो हमेशा फूल देती है, तो मैं उन्हीं कलमों को लगा रही थी। और इस टाइम पे अच्छे से ग्रो कर जाती हैं, आप कहीं भी लगा दीजिए और ये बहुत ही आसानी से लग जाती हैं। तो मैं ये लगा रही थी। और हाँ, बोगनविला की भी मैं दो तीन कलम मंगवाई थी, घर में मेरे यहाँ ससुराल में लगा है तो वो वहाँ गए थे तो वहीं से काट के ले आए थे, तो मैं लगा रही थी। और तो शाम को या सुबह, वैसे इस सीज़न में कभी भी आप लगा सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं होती है। और मैं सुबह ही लगा रही थी शायद, क्योंकि सुबह मैंने नाश्ता बनाया और फिर उसके बाद मैंने ये कलम लगाना शुरू कर दी थी। और ये लगाने के बाद फिर कुछ ऊपर मेरे छत पर भी कुछ गमले हैं तो मैं कुछ वहाँ पे भी लगाऊंगी। तो मैं सिर्फ नीचे तक का ही मैंने रिकॉर्ड किया था। और इसके बाद मैं चली जाऊंगी ऊपर, तो मैं ऊपर जाके लगा दूंगी कुछ कलम। और मुझे पेड़ बहुत पसंद है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ। और आज क्या है, आज के ब्लॉग में आप सिर्फ एक रेसिपी देखेंगे और देखेंगे नहीं, देख चुके होंगे। और बरसात का सीज़न है तो कुछ कलमें वगैरह जो है मैंने लगाई हैं। अब देखते हैं कितनी लगती हैं, कितनी बेकार होती हैं। लेकिन इसी, इस सीज़न में जो भी हम ज़्यादातर लग जाती हैं, नब्बे परसेंट लग जाती हैं। तो आज मैंने बस यही आप लोगों के साथ शेयर किया है। हाँ, एक और बात मुझे से <laughs> शेयर करनी थी कि मुझे हंसी आती है कि जैसे कि अभी मेरे चैनल का कोई मतलब नहीं है, मतलब कि जैसे ही है वैसे ही नहीं है, कोई वो नहीं है मेरे चैनल का, मतलब दूसरों की नज़र में। मैंने तो मेहनत की है तो मेरे नज़र में तो है, क्योंकि मैंने मेहनत की है और मैंने अपना तो मुझे तो उसकी वैल्यू है। लेकिन अभी उसकी ऐसी कोई वैल्यू नहीं है कि मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं किस तरीके से आप लोगों को बताऊं। तो एक इतनी बड़ी कंपनी मेरे चैनल पे, मेरे वीडियो मतलब मेरे चैनल पे कॉपीराइट क्लेम दिया है। अच्छी खासी नामी कंपनी है जिसके सामने मेरा चैनल मतलब मेरे जैसे लाखों करोड़ों चैनल भी कुछ नहीं है। तो मुझे हंसी आती है, लेकिन मैं क्या कर सकते हैं उन लोगों ने अपने मतलब उन लोगों ने ऐसे आ, कुछ टेक्निकल उन लोगों का होगा ऐसा कि अगर उनका कुछ भी यूज़ कर लो तो वो ऑटोमेटिक लग जाता होगा। ऑटोमेटिक पता नहीं है कैसे लगता है कि कौन देखता है उनके यहाँ कंपनी में। मुझे उसका प्रोसेस पता नहीं है, लेकिन गलती से एक कुछ शायद संयोग के डांस पे या कहीं भी इस वाले वीडियो में नहीं लगा है। और मैंने देखा अभी है, लगा तो काफ़ी दिनों से है। मैंने गौर नहीं किया और मुझे पता भी नहीं था कि ये क्या होता है। तो संयोग ने किसी गाने पर डांस किया होगा तो उसकी म्यूज़िक कंपनी ने लगा दिया था। तो मैंने नहीं देखा, क्योंकि जो वीडियो डाल चुके उसके बाद दूसरा डाल दिया तो फिर मतलब पुराने वीडियो नहीं देख, पता ही नहीं चलता है और देखते भी नहीं हैं। वो एक दिन अचानक से चल रहा था, एक दिन क्या कल या परसों तो मैंने देखा कि उसमें सी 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 लिखा हुआ था। फिर मैंने उसको और गौर से देखा, उसको डिटेल में देखा तो उसमें कॉपीराइट क्लेम लिखा था। मुझे तो ये पता ही नहीं था कि ये होता क्या है। फिर मैंने पता किया, सर्च किया तो पता चला कि ये उस कंपनी ने आपको <laughs> उसका जो मैंने बच्चे के डांस के लिए या किसी भी चीज़ के लिए या कहीं पे गाना इस्तेमाल कर लिया होगा तो उसने लगा दिया है। तो फिर मुझे पता नहीं था कि इसको अब हटाते कैसे हैं, मुझे कुछ भी जानकारी नहीं थी कि इसको कैसे हटाते हैं। फिर बिट्टू को थोड़ा सा वो इसमें ज़्यादा, मुझसे ज़्यादा उसको वो है, नॉलेज है। फिर उसने गूगल से सर्च करके या पता करके दो चार वीडियो देख के आ, मतलब अपनी प्रॉब्लम जो है उसमें सर्च की। फिर उसके दो चार वीडियो देखे कैसे हटाएँ क्या करें। फिर कहीं जाके <laughs> वो हटा। तो मतलब उतना हिस्सा मैंने गाने का जो है वो फिर कट किया। एक ही ऑप्शन था मेरे पास कि मैं उसको कट कर सकती थी या उसमें एक दूसरा ऑप्शन भी होता है कि हम उस कंपनी से कांटेक्ट करें और उनसे कहें कि मतलब उनसे रिक्वेस्ट करें तो वो हटा दे, या तो वो खुद कंपनी ही हटा सकती है जो जिसने दिया है, या फिर हम रिमूव कर दें। तो उस कंपनी से कांटेक्ट करने का मतलब मुझे नहीं पता था कैसे किया जाता है, क्या करना पड़ता है तो मैंने अपनी वीडियो से रिमूव कर दिया।
अब ठीक है, कम से कम तो मैं ये देख रही थी कि बताइए, इतनी बड़ी कंपनी और मेरे इतने से चैनल पे कॉपीराइट क्लेम भेज रही है। कोई बात नहीं, उनका काम है, अगर वो ऐसे नज़र ना रखें तो शायद उनका आ, सब लोग इस्तेमाल कर लें, इसलिए उनका काम है कि वो रोकते हैं। क्योंकि शायद ऐसा मुझे पता है कि जहाँ पे अर्निंग वाला कोई भी वो होता है तो उस पर हम किसी के किसी का म्यूज़िक गाना या किसी का टाइटल या किसी का कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और इसलिए मुझे इतना ही पता है, जितना पता है मैंने आपको बता दिया। तो देखिए इस तरीके से यूट्यूब में मुझे पहले तो कुछ भी पता नहीं था, मैं तो सीधा जानती थी कि बस वीडियो बनाया, अपलोड कर दिया, हो गया बस। मुझे नहीं पता था कि इसमें आगे क्या क्या होता है। तो और फिर जब मैंने ये चैनल शुरू किया, जब मैंने वीडियो अपलोड करने शुरू किए, तो फिर मुझे इतना पता हो गया मुझे कि वॉच टाइम उनका जो होता है यूट्यूब का, वो पूरा करना होता है और सब्सक्राइबर पूरे करने होते हैं, उसके बाद चैनल जो होता है वो मोनोटाइज हो जाता है। तो इतना मुझे पता था, इससे ज़्यादा मुझे कुछ भी पता नहीं था। तो ये प्रोसेस मुझे अभी हमारा चल ही रहा है और उसके उसमें ये कॉपीराइट क्लेम और ये दुनियादारी <laughs> तो ये सब बीच में तो मुझे थोड़ा सा इससे ये लगा कि पता नहीं अब मैं आगे क्या करूँगी, क्योंकि मुझे कुछ भी जानकारी नहीं है इतनी ज़्यादा। बस मैं जो है, जो भी प्रॉब्लम होती है, कुछ भी होता है तो मैं उसी में सर्च कर लेती हूँ, देख लेती हूँ कि ये है क्या और इसको कैसे आ, हम ठीक कर सकते हैं। तो ऐसे करके चल रहा है। काफ़ी झंझट होते हैं इसमें, मुझे पता नहीं था पहले। <laughs> अगर पता होता तो शायद मैं शुरू भी ना करती, लेकिन अब शुरू किया है तो कुछ नहीं, परेशानियाँ तो हर फील्ड में आती हैं, कहीं भी आप काम करेंगे तो परेशानी तो थोड़ा बहुत आती ही है। तो उसी तरीके से ये है। अब देखते हैं कब तक मेरा <laughs> मैं काम करती हूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता कब किस चीज़ में अटक जाऊँ, कोई बताने वाला या कोई जानकारी देने वाला है नहीं, मैं इसी में सर्च करके देख लेती हूँ। तो ठीक है फ्रेंड्स, और बहुत टेंशन में थी मैं अभी तक, अब जैसे तैसे टेंशन ख़त्म हुई है क्योंकि वो रिमूव कर दिया है मैंने। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे कल के ब्लॉग में। और जो लोग नए देखते हैं वो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को, लाइक कर दिया करें वीडियो को। और मिलेंगे कल के ब्लॉग में, तो तब तक के लिए बाय बाय।